हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सिक्स की आपकी एसएसटी की worksheet number twenty seven date है आपकी twenty second January two thousand twenty one। आज की वर्कशीट का जो चैप्टर है आपका चैप्टर फाइव, पृथ्वी के प्रमुख परिमंडल, जिसमें आज हम जलमंडल के बारे में पढ़ेंगे। स्टार्ट करते हैं। पृथ्वी की सतह पर महासागरों, झीलों, नदियों, भूमिगत जल तथा जलाशयों के रूप में उपस्थित जल को जलमंडल कहा जाता है। तो हमारी पूरी पृथ्वी पर जितना भी भाग पानी वाला है, ठीक है, झील का पानी, नदी का पानी, भूमिगत जल का पानी, ये सारा जितना भी पानी है, ठीक है, पूरी जल की जो उपस्थिति है, इसे ही हम जल मंडल कहते हैं, ठीक है। पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी पर इकहत्तर प्रतिशत भाग जल के रूप में उपस्थित है। इसमें से 97 प्रतिशत से अधिक पानी महासागरों में खारे पानी के रूप में पाया जाता है। तो हमारी जो पृथ्वी है उसको नीला ग्रह भी कहा जाता है। क्यों नीला ग्रह कहा जाता है? क्यों हम क्योंकि हमारी पृथ्वी का ज़्यादातर जो भाग है वो पानी से ही घिरा हुआ है। 71 परसेंट जो भाग है वो पानी से ही घिरा हुआ है और उसमें भी 97, ठीक है, 97 प्रतिशत पानी ऐसा है जो महासागरों के खारे पानी के रूप में है और 3 परसेंट पानी ही हमारे पास ऐसा है जो कि पीने के योग्य है, ठीक है। उसके बाद आपका दिया गया है महासागर। तो महासागर जलमंडल के मुख्य भाग हैं। ये खारे पानी के विशाल क्षेत्र हैं। महासागरीय जल हमेशा गतिशील रहता है। जैसे आपने देखा होगा कि महासागर का जो पानी होता है वो हमेशा इस तरह से तरंगों के साथ रहता है, ये हमेशा ही गतिशील रहता है। तरंगी ज्वार भाटा तथा महासागरीय धाराएँ महासागरीय जल की तीन मुख्य गतियाँ हैं। तो महासागर सागर जो है उसकी तीन मुख्य गतियाँ होती हैं। कौन-कौन सी? एक होती है उसकी तरंगे, ज्वार भाटा, महासागरीय धाराएँ, ठीक है। ये तीनों इसकी मुख्य गतियाँ हैं। ये हमेशा जो महासागर होते हैं वो हमेशा गतिशील रहते हैं और इसका ज़्यादातर जो भाग होता है वो खारे पानी का होता है, ठीक है। आपके पांच महासागर हैं जिन्हें आपको याद करना है, आप अच्छे से याद कर लेना। जैसे फर्स्ट है आपका प्रशांत महासागर, सेकंड है आपका अटलांटिक महासागर, फिर है आपका हिंद महासागर, उसके बाद है आपका दक्षिणी महासागर और आर्कटिक महासागर, ठीक है। उसके बाद आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए बच्चों, जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है आपका कि जलमंडल से आप क्या समझते हैं। तो जलमंडल का आंसर बिल्कुल आपको यहीं पर है, बहुत अच्छे से दिया गया है कि पृथ्वी की सतह पर महासागरों, झीलों, नदियों, भूमिगत जल तथा अन्य जलाशयों के रूप में उपस्थित जल को जलमंडल कहा जाता है। तो फर्स्ट आंसर आपका यहाँ से हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन सेकंड है आपका कि पृथ्वी को नीला ग्रह क्यों कहा जाता है। तो इसका आंसर आपका यहाँ से हो जाएगा कि पृथ्वी को नीला ग्रह, ये रहा कि पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी पर 71 प्रतिशत भाग जल के रूप में उपस्थित है। यहाँ तक सेकंड का आंसर आपका यहाँ से हो जाएगा कि पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है क्योंकि पृथ्वी पर इकहत्तर प्रतिशत भाग जल के रूप में उपस्थित है, ठीक है।
उसके बाद क्वेश्चन थर्ड है आपका कि प्रमुख पांच महासागरों के नाम लिखिए। तो आप पांच महासागर यहाँ से लिख लेंगे कि पांच महासागर कौन कौन से हैं, ये रहे प्रशांत, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर, दक्षिणी महासागर और आर्कटिक महासागर। ठीक है, तो ये थी आज की आपकी वर्कशीट। ओके।